आज हम बात करने वाले हैं कि सुभह उठके हमें कौन-कौन से काम करने चाहिए तो आज हम यहीं बताएंगे जिसके बाद आपकी जो लाइफ है वो बहुत अच्छी हो जाएगी जो आपका दिन है वो बहुत अच्छा गुजरेगा यहाँ पर मैं आपको एक चीज बता दूघु कि दिन की शुरवात अक्सर हमारे रात से होती है यानि कि आज के सुभह की शुरवात कल के रात से होनी है जब आप कल रात को सोने से पहले जब यह सोचते हो ना अगले दिन में क्या क्या करूँगा, तभी से आपके दिन की शुरुआत हो जाती है, क्योंकि वहां पर आप अपने दिमाग में चीजों को इकठा कर रहे होते हो, कि मैं कल यह यह चीज़े करूँगा, अब वही आपके सबकॉंशियस माइन में हिट हो जाती है, दिमाग में बैठ जाती हैं जो कि याद आती है आपको अगले दिन जब आप अगले दिन उठते हो तो आपके मन में ये नहीं रहता कि आज मैं थोड़ा और सो लेता हूं जी नहीं बलकि आपके मन में ये आता है कि मुझे ये ये काम करने थे तो जब आप रात में सो रहे हो तो सोने से 5- अगर आपको लगता है कि आपको कोई प्रोजेक्ट बनाना है वो करने वाले हो तो और भी अच्छी बात है जो भी करना है अपने दिमाग में बैठाओ और ये हमेशा की तरह ऐसा नहीं होगा कि सोचा तो बहुत कुछ कि मैं ये करूंगा मैं वो करूंगा और करते कुछ भी एक reason होना चीए कि इस काम को करने से मुझे क्या मिलेगा जब आप ये देखते हो ना कि क्या मिलेगा फल को देखो लोग कहते हैं कि करम करो फल की इच्छा मत करो ठीक है अच्छी बात है लेकिन at least फल के बारे में सोचो ये ना सिर्फ आपको अपने तरफ attract करेगा बलकि आपक पाकिए यार 5 मिनट और सइह क्या जाता है 5 मिनट की नींद और ले लेता हूं बहुत मजा आएगा जो ये मजा है ना ये मजा कभी नहीं आता लाइफ में मजा तब तक नहीं आएगा जब तक आप महनत नहीं करोगे short अमस में शायद आपको मजा आ जाये short terms में आपको ये लगेगा कि 5 मिनट की नींद हाय मुझे कितना सुकून दे रही है लेकिन जब आप longer term की सोचते होना तो आप सोच के देखना कितना बुरा लगेगा तुम्हें लगता है कि नींद से उठके 5 मिनट और सो के आपको सुकून मिलता है लेकिन साइन्स ऐसा नहीं कहती साइन्स कहती कि एक सुकून भरी नींद को लेने के लिए कम से कम नहीं तो एक साइकल 90 मिनर्स का होना चाहिए जो कि 5 मिनट में तो कता ही पूरा नहीं होना ये आपका वहम होता है कि मुझे बहुत अच्छा लगा, पांच मिनट और सो लिया, लेकिन इससे आपको जो पूरा दिन होता है, वो बिकार हो जाता है, तो इसलिए यहाँ तो सोना है, तो भाईया, 90 मिनट सो जाओ, तो आपका एक साइकल भी पूरा हो जाएगा, काम धंदा छो उससे पहले ही उठ जाता हूँ, तो बहुत अच्छी बात है, अलाम को कैंसल करके सोते क्या हो, अरे उठ जाओ न, पांच मिनट पहले उठने से, शनिया मंगल भारी तो पड़ेगा नहीं, भीया, आपका फाइदा ही तो होगा, थोड़ा आप कंसंट्रेशन से काम कर पाओ थोड़ा वक्त दे पाओगे, और यही हमें लेका चलता है अगले पॉइंट पे जो की है, उठने की ज़च्ट बाद क्या करना है, थोड़ यहाँ पर पानी ना सिर्फ आपका मेटाबलिजम ठीक करता है, बलकि आपको एक एक एनरजी भी देता है, अगर आप चाहो तो उस या सुबह उठते ही पानी पीओ, इससे आपकी बॉड़ी हाइडरेटेड होगी, एन्ड अगेन मेटाबलिजम अच्छा होगा, थोड़ी एनरजी मिलेगी, फोर्थ यहाँ पर पॉइंट है, मेडिटेशन करो, आपने एक गलास पानी पी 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 लिया, सब कुछ हो गया, ह लेकिन दिमाग में कुछ घुसता ही नहीं है, यार दिमाग तो बहुत लगाता हूँ, लेकिन लगता नहीं है, पता यह क्यों होता है, आपकी जो कंसंट्रेशन पावर है न, वो बहुत कम है, इसको बढ़ाने के लिए अब आपको मेडिटेशन करना पड़ेगा, अब यहा यह कोई रूल नहीं है कि आपको बस मेडिटेशन ही करना है, अगर आपको लगता है कि आपको कोई एक्सराइस करनी है, तो और भी अच्छी बात है, अगर आपको लगता है जिम जाना है, तो वो भी अच्छी बात है, कुछ भी करो लेकिन अपने बॉड़ी को पेन दो, अ आजे से काम करो, बस, लाइफ इतनी ही सिंपल है, उसको अगर complicated बनाओगे तो complicated होती जाएगी, यहाँ पर बैस शुरुआत आपको अच्छी रखनी है, आगे का तो सब सही होगा, फिर रात में आए, सोने से पहले जश्ट आपको ये सोचना कि कल आप क्या करने वाले हो, फिर और वीडियोज आपको चाहिए, तो चैनल को subscribe करो, उसके बगल में घंटा आता, उसको दबाना बिल्कुल भी मत भूलना, घंटा बहुत जरूरी है, और अगर आपको लगता है कि ये वीडियो और लोगों तक जाने चीए, तो वीडियो को share करो